तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस बहुत ही जबरदस्त इतिहास के क्लास में। संपूर्ण इतिहास इस वीडियो में कंप्लीट है। ये डोज ले लो और पूरा का पूरा एग्जाम का तैयारी पूरी कर लो। एग्जाम डोज इस वीडियो में पूरे इतिहास का निचोड़ निकाल करके सब ऑब्जेक्टिव, पूरे लेसन का एक ही वीडियो में ऑब्जेक्टिव कंप्लीट है। आप इसके कल वाला जो वीडियो अपलोड हुआ था उसमें आप एक ही वीडियो में तीन घंटा लगातार, तीन घंटा लगातार पूरा का पूरा वीडियो, पूरा लेसन का निचोड़ था। पूरा आप वीडियो अगर देख लिए हैं तो इसमें आप एक भी ऑब्जेक्टिव गलत नहीं करेंगे। हम आपसे बोले थे ना, तैयारी के पहले तैयारी, और ये ज्ञापन का जलवा है, ठीक है। आपको बताए भी थे, बस टकटकी लगा के देखते रहिए और एक ही बार में आपका पूरा का पूरा लेसन का निचोड़ निकाल के ऑब्जेक्टिव याद हो जाएगा। एग्जाम से पहले एग्जाम देना और तैयारी से पहले एक और आखिरी तैयारी आपके लिए यही है। एग्जाम डोज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक शॉट में पूरा इतिहास का निचोड़ इसमें ऑब्जेक्टिव है। तो बिना देर किए हम सेशन को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले प्लीज़ इसको लाइक जरूर कीजिए, इसको बनाने में बहुत मेहनत लगा है। यहाँ देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इटली तथा जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आता है? तो आपको पता होना चाहिए कि ये सब यूरोप में आता है। किस में आता है? यूरोप। देखिए सही सब हो रहा होगा अब, ठीक है, क्योंकि आपने कल का वीडियो देखा है। विश्व में सबसे पहले क्रांति किस देश में हुई? फ्रांस में हुई थी। फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी, एक सात आठ नौ, लगातार सात आठ नौ बोल दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्रांस की क्रांति कब शुरू हुई? तो वही बात है, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी, याद है ना, एक सात आठ नौ, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, फ्रांस में किस राजवंश का शासक था? तो रोम, ये रोमन नहीं था, रोमनो नहीं था, बुर्बो वंश का साम्राज्य था, शासन था, यहाँ पे याद रखिएगा। इसका राजा था लुई सोलहवां, याद है ना, लुई सोलहवां। जार निकोलस द्वितीय रोमनो वंश का शासक था, याद रखिएगा। जो जार निकोलस द्वितीय था वो रोमनो वंश का था और लुई सोलहवां बुर्बो वंश का था। तो ये क्वेश्चन पूछा है कि जार निकोलस द्वितीय कहाँ का था, कौन से वंश का? तो रोमनो वंश का शासक था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रांस की क्रांति के समय वहाँ का शासक कौन था? लुई सोलहवां था, इसी को ना मारा था लो, तो कौन है? नेपोलियन बोनापार्ट राजा बना इसके बाद। यहाँ देखिए अठारह सौ, यहाँ ऑब्जेक्टिव कुछ याद करने, देखिए क्वेश्चन सिर्फ ऑब्जेक्टिव ही मत कीजिए, उसके नीचे जो हम लिखे हैं कंटेंट उसको भी याद कीजिए, ठीक है। आपको पता होना चाहिए फ्रांस की क्रांति के बाद तो कौन राजा बना? आपका नेपोलियन बोनापार्ट बना। लेकिन नेपोलियन बोनापार्ट हट गया तो ये लोग राजा बने। अठारह सौ तीस की क्रांति में चार्ल्स दसम, अठारह सौ अड़तालीस में लुई फिलिप राजा बना था, ये आपको याद होना चाहिए, क्रांति भी हुई थी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, लुई सोलहवां की मृत्यु कब हुई? बेचारे को गिलोटीन पर चढ़ा के फांसी दे दिया था, ठीक है। तो लुई सोलहवां की मृत्यु यहाँ ऑप्शन आपका इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानवे में हुई थी, याद रखेंगे आप, ठीक है। डायरेक्टरी का शासन, अब कहिएगा सर ये क्या है? तो राजा द्वारा जो भी नियम लगाया गया था उसको ख़त्म कर दिया गया सत्रह सौ निन्यानवे में, और इसके ठीक पाँच साल बाद। अच्छा आप बताइए, कोई भी राजनीतिक पाँच साल के बाद होता है ना इलेक्शन, पाँच साल के बाद, तो जब राजा खत्म हो गया तो दूसरा राजा पाँच साल के बाद बना, तो पाँच साल गिनिए तो अठारह सौ चार हो जाएगा। तो अठारह सौ चार में बना नेपोलियन राजा, और इन्होंने पता है क्या दिया? नेपोलियन संहिता दिया। संहिता माने नेपोलियन का नियम। इसी समय कब देंगे? जब वो राजा बनेंगे। तो नेपोलियन संहिता अठारह सौ चार, राजा भी बनेंगे अठारह सौ चार, डायरेक्टरी के शासन के पाँच साल के बाद। चलिए यहाँ पे आपको हम लिख भी दिए हैं, पूरा का पूरा कंटेंट लिख दिए हैं कि सत्रह सौ निन्यानवे डायरेक्टरी के शासन समाप्त और अठारह सौ चार में नेपोलियन राजा और नेपोलियन संहिता जारी किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नेपोलियन राजा कब बना? फटाक से आंसर मारिए तो पाँच साल के बाद अठारह सौ चार। उम्मीद करते हैं कि समझ में आ रहा होगा सब कुछ बाबू, ठीक है। एग्जाम की तैयारी शानदार करना है, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा, रिजल्ट बहुत बढ़िया आने वाला है आपका, ठीक है। नेपोलियन द्वारा किए गए नियमों को क्या कहते हैं बताइए? दिए गए नियमों को क्या कहते हैं? तो नेपोलियन संहिता कहते हैं। कब दिया? अठारह सौ चार में दिया, जब वो राजा बना, सिंपल। यहाँ पे साम्यवादी घोषणा पत्र कार्ल मार्क्स का अठारह सौ अड़तालीस में ये दिया गया था, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। नेपोलियन संहिता, अरे यार अठारह सौ चार हो जाएगा, आपको तो मज़ा आ ही रहा होगा। यहाँ देखिए ज़ोलवेराइन कैसी संस्था है? तो व्यापारियों की संस्था है। कैसी संस्था है? व्यापारियों की संस्था है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेपोलियन की हार कब और किस युद्ध में हुई? तो आपको ट्रिक भी बताए थे, तेरे बिना वाटरलू, ठीक है, वाटरलू का युद्ध अठारह सौ पंद्रह, याद है ना। ट्रिक तो आपको शानदार शानदार सब मिला होगा, ठीक है। आप अगर कल का वीडियो नहीं देखते हैं ना, तीन घंटा लगातार है, तीन घंटा, दो घंटा अंठावन मिनट, तीन घंटा में पूरा इतिहास कंप्लीट है। अब कहिएगा सर ऑब्जेक्टिव नहीं, ऑब्जेक्टिव नहीं, पूरा का पूरा कहानी की तरह पूरा कंप्लीट है सभी लेसन उसमें, और वो देख करके ऑब्जेक्टिव मरेगा तो पूरा का पूरा आपका सही होगा, ठीक है। चलिए यहाँ थोड़ा सा देख लीजिए, जो ऑस्ट्रिया है वो वियना की राजधानी, वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है, यानी ऑस्ट्रिया की राजधानी कहाँ है? तो वियना है, ये आप याद रखेंगे। अगर ये आप याद रखेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी सहूलियत मिलेगी। वियना की संधि हुई थी, आपको पता होना चाहिए कि जब नेपोलियन, वेट वेट एक मिनट, थोड़ा देर के लिए इंतज़ार कीजिए, यहाँ पे बहुत लोगों को तकलीफ हो रहा है। <clears throat> चलिए हाँ, तो आपको हम ये बता रहे थे वियना की संधि। तो सुनिए, जब लुई सोलहवां हट गया तो राजा बना नेपोलियन बोनापार्ट, और नेपोलियन बोनापार्ट के राजा बनने के बाद नेपोलियन बोनापार्ट को भी हराया गया, और हराने जितने देश मिल करके हराए थे वो बैठ करके मीटिंग कर रहे थे। वही जगह वियना है जहाँ मीटिंग हो रहा था, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में, ठीक है। और वहाँ पे बात हुआ पुराने राज्य व्यवस्था, बोला गया कि नेपोलियन जो जो काम किया उसको बंद करो, इसको हटा के पुराना जो राजा था लुई सोलहवां वाला उसके खानदान से ढूंढ। तो पुराने यहाँ पे याद है, पुराने राजवंश का पुनर्स्थापना हुआ फ्रांस के सीमाओं, और उसमें तय हुआ कि फ्रांस के सीमा पर राज्य की स्थापना कर दो। मान लो ये फ्रांस हो गया, इसके साइड साइड में छोटा छोटा राज्य बैठा दो ताकि फैलेगा नहीं, किसी प्रजा का अधिकार नहीं करेगा, तो राज्य के विस्तार नहीं हो। अब ये कितने देश मिल करके ये सब प्लानिंग किए थे, तो चार देश याद रखिएगा, बियर पिया, बियर एक शराब होता है ना, बी आर पी अ, ठीक है, बी से हो जाएगा ब्रिटेन, आर से हो जाएगा रूस, पी से हो जाएगा प्रसा, अ से हो जाएगा ऑस्ट्रिया। बियर पिया, ये चार गो देशों ने ये संधि की थी। <clears throat> ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, कहाँ पे है? वियना है, याद रखिए, वियना की संधि 1815। अब देखिए जलवे राइम कब और किसके द्वारा स्थापित हुई थी, तो ये प्रसा के द्वारा स्थापित हुई थी 1832 में, व्यापारिक संस्था है ये, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, जर्मनी के कितने राज्यों को जोड़ करके नेपोलियन ने उनतालीस बनाया? पता है जर्मनी पूरा हिस्सा में टूटा हुआ था, लेकिन इसको जोड़ 300 राज्यों में टूटा हुआ था, इसको जोड़ करके उनतालीस बना दिया। कौन? नेपोलियन बोनापार्ट। जर्मनी का एकीकरण करना था ना। लुई सोलहवां की, लुई अठारहवां की मृत्यु 1824 में हो गई थी। ये अच्छा राजा था लुई अठारहवां। लुई अठारहवां की मृत्यु के बाद फ्रांस का नया शासक चार्ल्स दसम बना, और चार्ल्स दसम के बाद कौन बनेगा, तो आपको कमेंट में बताना है, लुई फिलिप बनेगा। तो यहाँ देखिए ये बना चार्ल्स दसम, और इसके बारे में तो जानते ही हो, ये इतना घटिया राजा था, ये अपना राजा प्रधानमंत्री अपने जैसा ही घटिया नियुक्त किया। पोलिग्नेक, क्या नाम था? पोलिग्नेक, ठीक है, लग रहा है पोलियो मार दिया है, तो वैसे ही ये था, तो ये समझ में आपको आया होगा। यहाँ देखिए जुलाई 1830 की क्रांति के समय फ्रांस का राजा चार्ल्स दसम था, ठीक है, चार्ल्स दसम। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, बुर्बो राजवंश का अंत होने के बाद, ठीक है, किस वंश का स्थापना हुई? तो आर्लियंस वंश, याद रखिएगा आर्लियन वंश की स्थापना हुई थी। आर्लियंस वंश थोड़ा सा यहाँ पे इधर उधर, आर्लियंस वंश का नया शासक और उसका प्रधानमंत्री कौन था? तो यहाँ देखिए लुई फिलिप था, उसका प्रधानमंत्री गीजो था। वो कब बनाया गया था? 1840 में ये बनाया गया गीजो, याद रखेंगे ये भी। लुई फिलिप ने, यहाँ एक चीज़ याद रखिए, फ्रांस में देखिए पहले था सोलहवां, उसके बाद आया नेपोलियन बोनापार्ट, नेपोलियन बोनापार्ट के हरने निकलने के बाद से कौन आया? लुई अठारहवां। इसके बाद आया आपका कौन? चार्ल्स दसम, ठीक, और उसके बाद आया कौन? तो आपका आया लुई फिलिप। कौन आया? लुई फिलिप। तो ये पांचों राजा फ्रांस के आप याद रखेंगे, लाइन से है, ठीक है।
चलिए यहाँ देखिए, लुई फिलिप ने अपनी गद्दी कब छोड़ी? तो लुई फिलिप कब छोड़ के भागा था? तो चौबीस, सॉरी लुई फिलिप है ना, अड़तालीस में भागा था। कब आया? चौबीस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक है। मेजनी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो जिनेवा में हुआ था अठारह सौ पाँच में, ठीक है। यहाँ देखिए, यंग इटली की स्थापना कब और किसके द्वारा हुई थी? तो मेजनी के द्वारा यंग इटली और इसी के द्वारा यंग यूरोप, ठीक है, की स्थापना हुई थी। यहाँ देखिए, यहाँ लिख भी दिए यंग इटली और यंग यूरोप। यहाँ डेट एक इधर उधर कहीं तैंतीस कहीं चौंतीस देता है यंग यूरोप में, ठीक है। यहाँ देखिए, यंग यूरोप की स्थापना कब और किसके द्वारा हुई? तो यहाँ देख लीजिए ऑप्शन में चौंतीस लिखा है तो चौंतीस टिक मारिएगा, एक जगह दिया था लेकिन अधिकतर तैंतीस ही देता है, ठीक है। क्रांतियों का दौर अब समझिएगा, नेपोलियन बोनापार्ट जो था वो तो चला गया, उसके बाद से पुराना वाला राज्य फिर वो निरंकुश आ गया। अब उसमें एक ऐसा व्यक्ति जिसका नाम था मेटरनिक, पूरे यूरोप के कहीं भी झगड़ा हो, राष्ट्रवाद हो, उसमें उसके मैटर में पड़ता था ये कौन? मेटरनिक। तो मेटरनिक यहाँ पे बात कर रहे हैं कि क्रांतियों का दौर कब से शुरू हुआ? तो 1830 से 48। कहिएगा सर ये क्या कह रहे हैं? सुनिए, आप जानते हैं कि नेपोलियन बोनापार्ट 1815 में हट गया और यहाँ से लेके 1848 तक कसम खा लिया लो कि फिर कोई राष्ट्रवाद उत्पन्न नहीं करेगा, लेकिन बीच से ही शुरू हो गया 1830, 15 साल बाद ही शुरू हो गया क्रांति, और क्रांति की शुरुआत से लेके 1848 तक यही क्रांतियों का दौर है। लेकिन अगर पूछे कि नेपोलियन युग कब से कब तक, तो 15 से लेकर के और 1848 तक, तो ये हो जाएगा आपका क्रांतियों का दौर है, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर यही रहता नेपोलियन युग, सॉरी नेपोलियन मेटरनिक युग, तो ये वाला आंसर हो जाएगा। अभी के लिए आपका 24 नंबर आंसर। यहाँ देखिए, मेटरनिक युग किसे कहते हैं बताइए? 1815 से 1848 के दौर को मेटरनिक युग कहते हैं। एंड्रियानोपल की संधि 1824 नहीं होगा, ठीक है। अठारह सौ उनतीस में एंड्रियानोपल की संधि हुई, किन दो देशों के बीच हुई थी? तो ये भी अब बता दीजिए कमेंट में। यहाँ देखिए, अगर आप कहानी देखें तो तुर्की और रूस के बीच में हुई थी। कुस्तुनतुनिया की संधि याद रखिएगा। अब एक और चीज़ मत दिमाग में लगेगा, एक हुआ था चौदह सौ तिरपन में कुस्तुनतुनिया की संधि, तो बहुत पहले की बातें हैं कुस्तुनतुनिया की संधि जो तुर्की में हुआ था, ठीक है। और यहाँ भी तुर्की ही आएगा, लेकिन ये वाला बहुत बाद का है, तो अठारह सौ बत्तीस कुस्तुनतुनिया की संधि। क्रीमिया का युद्ध बताए थे ना, चौवन तरह का क्रीम लगाऊं, ट्रिक याद है ना, चौवन तरह का, वीडियो में देखिएगा, चौवन तरह का क्रीम लगाऊं तेरे बिना वाटर लूं, ठीक है, बहुत आसान ट्रिक बताए थे। पेरिस किसकी राजधानी है? फ्रांस की राजधानी, फ्रांस, इंग्लैंड और यहाँ पे और जर्मनी, तो फ्रांस की राजधानी हो जाएगा हाँ पेरिस, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो आपको पता होना चाहिए कि एक पूरा का पूरा एक कंट्री में एक बहुत ही खूबसूरत देश है यूनान, सभी देश के लोग इसको बहुत मानते थे, ठीक है, इसीलिए इसे यूरोप मानते हैं भाई, प्यार करते हैं, तो इसको यूरोप का पालना कहा जाता है। इधर से बताओ किसी अब पूरा देश इसको बहुत मान रहा है, दूसरा देश अटैक कर दिया जिसका नाम था तुर्की। अब तुर्की अटैक किया तो सभी देशों ने तुर्की को बड़ी मार मारा, मारेगा तू, मारते मारते मरीज की तरह बना दिया, इसीलिए यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। और पालना की बात करेगा, बाबू जो खेलता है ना वही पालना, तो कौन हो जाएगा? यूनान। अब देखिए एक और, हितेरिया फिलास्ती फिलाइक संस्था की स्थापना ओडेसा में हुआ था, या उड़ीसा नहीं ओडेसा में, याद रखिएगा। इसका उद्देश्य था तुर्की को यूनान से निष्कासित करना, तुर्की जो था यूनान पर अटैक किया था ना, उसको निष्कासित करना, ठीक है। अगला देखिए, यूनान का साहित्य सभी देशों के लिए प्रेरणा का स्रोत है, ये भी याद रखिएगा, क्योंकि पता है यूनान इतना महान देश था कि सभी लोग उस देश का कॉपी करते थे और उसी के देखा देखी सभी कामों को करते थे, ठीक है, याद रखिएगा आप। और देखिए यूनान को स्वतंत्र कराने के लिए बहुत लोगों ने बहुत कुछ किया। इंग्लैंड के एक महान कवि लॉर्ड वायरन, याद रखिएगा लॉर्ड वायरन जो क्या है यूनान की स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हो गए थे। लॉर्ड वायरन याद रख लीजिएगा, कई बार पूछा है। यहाँ देखिए नवरीनों की खाड़ी में ये युद्ध हुआ था, ये भी याद रखेंगे। अब थोड़ा देख लीजिए यूनान में कैसे युद्ध हुआ था। तो देखिए तुर्की का सहयोग कौन कर रहा था? एक ही को देश रूस मिस्र कर रहा था, लेकिन यूनान का सहयोग ये तीन देश कर रहा था। और ये नौरिनों की खाड़ी में युद्ध हुआ अठारह सौ उनतीस में। इंडिया ने बोल, सॉरी इंडिया नहीं, गलती हो गई, एंड्रिया निपोल होगा, एंड्रिया निपोल की संधि हुई और बाद में संधि के बाद अठारह सौ बत्तीस में यूनान का हो गया आज़ाद। तो सुनिए, हर लड़ाई के बाद एक संधि एंड्रिया निपोल, और अठारह सौ बत्तीस में क्या हो गया, यूनान स्वतंत्र हो गया। चलिए सर्डिनिया पीडमाउंट का नया शासक कौन था? तो ये विक्टर इमैनुएल था, याद रखिएगा नया शासक था जिन्होंने अपना प्रधानमंत्री किसे बनाया था, सर, क्या बोलते हैं, काउंट काबूर को बनाया था। तो यहाँ देख लीजिए कि सर्डिनिया पीडमाउंट का एक शासक था चार्ल्स एडवर्ड, यह अपने नेतृत्व में क्या करना चाहता था, पूरे के पूरे सॉरी इटली को एक करना चाहता था, ठीक है, लेकिन कोई फ़ायदा हुआ नहीं। तो सर्डिनिया पीडमाउंट का नया शासक विक्टर इमैनुएल बना, जिसका प्रधानमंत्री काउंट काबूर था, याद रखिएगा। विक्टर इमैनुएल ने अपना प्रधानमंत्री किसे बनाया? <clears throat> अरे यार है परेशानी, कोई बात नहीं, हर परेशानी का सॉल्यूशन होगा। विक्टर इमैनुएल, तो ये हो जाएगा काउंट काबूर को अपना प्रधानमंत्री बनाया, ठीक है। चलिए नेपोलियन, इटली के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा बाबरे ऑस्ट्रिया थी, और ऑस्ट्रिया का एगो चांसलर था मेटरनिक, हर मैटर में ही पड़ता था मेटरनिक, याद रखिएगा। पूरे यूरोप में नहीं, अगर इटली में नहीं, पूरे यूरोप की बात करें, कहीं भी आंदोलन होगा तो उसको दबाने वाला ऑस्ट्रिया था, पूरे देश का सौतन है ये। <clears throat> इटली के एकीकरण का तलवार किसे कहा जाता है? गैरीबाल्डी एकदम तलवार की तरह काम है, लेकिन इटली के एकीकरण का दिमाग बोला जाए तो काउंट काबूर हो जाएगा, लेकिन अभी तलवार बोला है तो कौन हो जाएगा? गैरीबाल्डी। यहाँ लिख भी दिए हैं कि दिमाग की बात करें तो काउंट काबूर और एक तलवार की बात करें तो ये हो जाएगा गैरीबाल्डी। इटली के एकीकरण का दिमाग किसे कहा जाता है? आ जाओ फिर कमेंट में अब तुम मार दो कौन होगा, ठीक है, कमेंट कीजिएगा बाबू, याद हो जाएगा, ठीक है। लाल कुर्ती सेना का गठन किसने किया था? अब मजा आएगा। वैसे गैरीबाल्डी, लेकिन ढेरे ना लाल कुर्ती, लाल खमेर, लाल संगठन, ये बहुत सारा है। तो यहाँ देखिए आपको चारों का चारों मिलेगा, कौन कौन क्या क्या है। अगर लाल कुर्ती आंदोलन बोलेगा, सेना नहीं आंदोलन, बहुत लोगों ने किया, ठीक है, तो खान अब्दुल गफ्फार खान ने किया था, याद रखिएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान। इन्हें बख्त खां, बच्चा खां, ठीक है, अलग अलग नामों से जाना जाता है। अगर पूछेगा लाल कुर्ती सेना तो गैरीबाल्डी, कुर्ती सेना की बात करेगा तो गैरीबाल्डी, लाल सेना खाली कुर्ती नहीं होगा, लाल सेना तो ट्रस्ट की, और लाल खमेर सेना तो नरोत्तम सिंह अनु। तो ये देखिए, अच्छा बताइए याद करते हो काहे नहीं हो रहा है, हम लोग पहले की तरह याद नहीं करें, खाली वीडियो देख ले रहे हैं। अरे कमेंट तो कीजिए, याद हो जाएगा, हाथ पर लिख लीजिए ये चारों, डाउट है ना चारों, एगो पूछता है इसमें से हमेशा, ठीक है। पिछली बार वाला मैं ये पूछ दिया था, इससे पिछली वाला मैं मतलब कि बाईस वाला मैं पूछ दिया था और लड़का कंफ्यूज हो गया था सब, ठीक है। लाल कुर्ती आंदोलन हम देख रहा था सर, गैरीबाल्डी है ही नहीं, अरे लाल कुर्ती से आंदोलन है ये, ये सेना नहीं है, ठीक है, तो याद रखिएगा ये। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूरोप में कौन से धर्म को मानते हैं? कैथोलिक धर्म माना जाता है, याद रखेंगे आप। गैरीबाल्डी पेशे के क्या थे? पेशे के एक नाविक थे, माने इनका खानदान का काम था नाव चलाना, ठीक है। लेकिन बताइए पूरे के पूरे इटली के एकीकरण का तलवार बन गए। यूरोप किस, यूरोप का पालना किसे कहा जाता है? यूनान को, और मरीज कहा जाएगा तुर्की को, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, नेपल्स की क्रांति कब हुई थी? 1821 में हुई थी। आपको टिक लगा दिए हैं ताकि आपको दिमाग में सब कुछ रहे। यूनान को स्वतंत्र देश कब घोषित किया गया? 1832। यहाँ टिक लगा लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर डाउट हो तो। जिस क्वेश्चन में देखिए अब आपसे बता रहे हैं, जो पीछे वाला लाल कुर्ती वाला सब सेना था ना, उसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए, काहे कि बार बार डाउट आता है। यहाँ देखिए मैं जैसा कह रहा हूँ बाबू वैसा कीजिए, आपका रिजल्ट मैं गारंटी दे रहा हूँ बहुत शानदार आएगा। फिर आप कहिए कि सर बताए थे यार मिस्टेक हो गया, हम स्क्रीनशॉट लिए होते तो याद हो गया होता, ठीक है। यूरोप के लिए किस देश का साहित्य प्रेरणा का स्रोत है? बताए थे ना पूरे यूरोप में यूनान का साहित्य इतना तेज था कि इसी से सब लोग मोटिवेट रहते थे। यूनान स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कौन ब्रिटिश कवि शहीद हो गए थे? बताइए, ऊपर था ना लॉर्ड आयरन। अगर आप ध्यान से देखेंगे ना तो कमेंट करते रहिए, जितना क्वेश्चन है उतना कमेंट आपका आना चाहिए, तब जाकर के हम समझेंगे कि आपकी तैयारी अच्छी हो रही है। यूनान का स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई? तो ये तो तुर्की की पराजय हुई थी, तुर्की टूट गया, तुर्की टूटो। नेपोलियन ने जर्मनी में किस संघ की स्थापना की? राइन राज्य संघ, याद रखिएगा राइन राज्य संघ की स्थापना किया गया है। यहाँ पे ऑप्शन में नहीं दिया है क्या जी? हाँ यहाँ पे दिया है राइन राज्य संघ। अब कहेगा राइन राज्य संघ की स्थापना कब हुई थी सर? तो 1806 में हुई थी, नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। मेटरनिख कौन था? ऑस्ट्रिया का चांसलर था, ऑस्ट्रिया का चांसलर ही ना है। यहाँ देखिए रक्त और लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था, और बिस्मार्क को बताइए जर्मनी में चांसलर कौन बनाया था? तो इसको बनाया था विलियम प्रथम। कौन बनाया था? विलियम प्रथम। आपसे क्वेश्चन पूछा है कि क्या विलियम प्रथम यानी कि बिस्मार्क के बिना, किस तरह एक क्वेश्चन था ना जी कि विलियम प्रथम के बिना बिस्मार्क जर्मनी का एकीकरण करना संभव था, ऐसे करके क्वेश्चन। तो नहीं, जब इसको प्रधानमंत्री नहीं बनाता तो कहाँ से ये किसी चीज़ का जर्मनी का एकीकरण कर पाता। यहाँ देखिए विलियम प्रथम, यहाँ देखिए विलियम प्रथम ने विस बिस्मार्क को अपना चांसलर बनाया और जर्मनी के एकीकरण के लिए रक्तम लौह की नीति का अवलंबन बिस्मार्क ने किया था। अठारह सौ चौंसठ में सेल्सविग और होलेस्टीन मुद्दे पर लड़ाई की थी, याद रखिएगा सेल्सविग और होलेस्टीन। लेकिन एक क्वेश्चन बड़ी डीपली इसमें पूछ दिया है, सुनो ध्यान से। मान लो कि एक हो गया बिस्मार्क और एक हो गया ऑस्ट्रिया, ठीक, ये दोनों याद रखिएगा। अब मामला ये फंस गया कि ये दोनों में दुश्मनी था, लेकिन ये दोनों मिल करके और हराए थे पता है किसको, ये अब क्या बोलते हैं डेनमार्क को, ठीक। तो डेनमार्क में जो भी जगह था आधा आधा बांट लिए। तो अब क्वेश्चन पूछेगा कि इस जगह इसको कौन हिस्सा मिला, इसको कौन हिस्सा मिला। तो सुनिए, बिस्मार्क में सौ आ रहा है ना, क्या आ रहा है, सौ आ रहा है। तो बिस्मार्क में जो हो जाएगा ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन समझ लीजिए, ठीक। तो यहाँ पे किसको किसको मिला था, तो ये सेल्सविग किसको मिला, तो सेल्सविग मिला प्रसा को। यहाँ देखिए क्योंकि इसमें भी तालाब सौ, प्रसा में भी तालाब सौ, ठीक। और ऑस्ट्रिया में सौ है तो यहाँ होलस्टीन में भी सौ है, तो होलस्टीन मिला किसको, ये आपको ऑस्ट्रिया को। ये किसका दोनों हिस्सा है, ये डेनमार्क का हिस्सा है जो जीता गया था। तो डेनमार्क से युद्ध हुआ था कब, तो अठारह सौ चौंसठ में, ये भी ट्रिक में लिखा गया है। सेडोवा का युद्ध, सेडोवा का युद्ध ऑस्ट्रिया और प्रसा में हुआ था अठारह सौ छाछठ में, याद रखिएगा। जर्मनी में संसद भवन को डायट कहा जाता है, ये तो क्वेश्चन एक बार पूछ दिया था, कौन सा क्वेश्चन दिया, तो जर्मनी में जिस तरह हम लोग यहाँ संसद भवन बोला जाता है ना, उस तरह वहाँ डायट बोला जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस संधि के बाद जर्मनी का एकीकरण हो गया, तो फ्रैंकफर्ट की संधि, लेकिन डेट याद रखो सत्रह सौ इकहत्तर नहीं, आगे देखते हैं, ठीक है। फ्रैंकफर्ट की संधि उन्नीस सौ इकहत्तर, ये हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर, ये तो होगा ही नहीं, फ्रैंकफर्ट की संधि अठारह सौ इकहत्तर। तो आपको ये बताना है। अच्छा मान लीजिए कि एक सात आठ नौ ये तो हुआ था आपका फ्रांस की क्रांति, तो सत्रह सौ नहीं होगा, अठारह सौ में चले जाओ, अठारह सौ इकहत्तर में आप याद रखें इकहत्तर फ्रैंकफर्ट की संधि कहीं लिखा है तो टिक कर दीजिए। हाँ डॉन आ गया, सेडॉन, ट्रिक याद है ना, डॉन, तो यहाँ से डॉन के साथ युद्ध किया है सत्तर बार, ठीक है। तो सेडॉन का युद्ध क्या हो जाएगा, तो सेडॉन का युद्ध हो जाएगा प्रसा और फ्रांस में होता है सत्तर में, और युद्ध में बम फेंका गया था इकहत्तर बार, कितना बार, इकहत्तर बार बम। तो यहाँ फ्रैंकफर्ट की संधि भी याद रखिएगा, फटा था बम, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल डाला। अब देखा देखी बेचारा पोलैंड भी सोचा कि हम वो आज़ाद हो जाए राजा के खिलाफ, तब तक रूस आके बहुत मार मारा है, चल बंद कर।
तू भी क्रांति करेगा। यहाँ देखो, जर्मनी के एकीकरण कितने युद्धों के बाद संपन्न हुआ? तीन युद्ध। तो आपको ट्रिक और पिछले वाला वीडियो में आपको देखे ही होंगे, पूरा का पूरा एक ही वीडियो में कंप्लीट है, तीन घंटा लगातार। यहाँ देखो, मैजनी का संबंध किस संगठन से? कार्बोनरी से था। इसकी स्थापना 1810 में हुई थी। और एक राज की बात बताएं, 1810 में ही काउंट काबूर का जन्म भी हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। और ये उस समय कार्बोनरी का स्थापना भी यही हुआ था 1810 में। अठारह सौ उनतीस में एंड्रियानिपोल की संधि किन देशों के बीच हुई थी? बताइए। एंड्रियानिपोल की संधि आपको खुद कमेंट में बताना, यहाँ हम टिक नहीं लगाएं, लेकिन अठारह सौ उनतीस में एंड्रियानिपोल की संधि किन देशों के बीच हुई थी, कमेंट कीजिए। ऊपर बताए थे एंड्रियानिपोल की संधि। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यही हो जाएगा। अरे यार इसी में दे दिए हैं का? नहीं, नहीं दिए हैं। पचपन नंबर ये क्वेश्चन नहीं है, डायरेक्ट आंसर है। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे वन शॉट क्वेश्चन यहाँ पे है आपका। इंग्लैंड, फ्रांस, रूस ने क्या क्या यूनान का समर्थन किया था, ठीक। और तुर्की के खिलाफ कब युद्ध में सम, युद्ध के खिलाफ सम्मेलन हुआ था? तो याद रखिए अठारह सौ सत्ताईस में ये तीनों देश मिल करके आखिर को यूनान को सहयोग किया था, प्लानिंग किया था अठारह सौ सत्ताईस में। यहाँ देखिए किस युद्ध के बाद फ्रैंकफर्ट की संधि हुई? सेडॉन के युद्ध, क्योंकि डॉन के साथ युद्ध हुआ था उसके बाद से संधि हुई थी। काउंट काबूर की मृत्यु कब हुई थी? तो अठारह सौ बासठ में हुआ था। सेडान का युद्ध प्रसा और फ्रांस के बीच में हुआ था। मेजनी का संबंध कार्बोनरी से था, ऐसे याद कर लीजिएगा ये। सेडेवा, सेडेवा का युद्ध, सेडेवा युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई? गैस्टीन की संधि हुई थी। प्रसा का शासक कौन था? विलियम प्रथम था। और यहाँ देखिए ऑस्ट्रिया और प्रसा ने डेनमार्क के साथ युद्ध किया था अठारह सौ चौंसठ में, होलस्टीन और सेल्सविक के लिए किया था, ठीक है। सेल्सविक मिला प्रसा को, तालाबे स है, और होलस्टीन में स है तो ऑस्ट्रिया को मिला था, ये आपको हम बता चुके हैं, ठीक है। <clears throat> चार्ल्स दसम ने अपना प्रधानमंत्री किसे बनाया? पोलिग्ने को। लुई सोलहवां की मृत्यु अठारह सौ चौबीस, ठीक है। फटाफट कमेंट कीजिए। लुई फिलिप ने अपने विरोधियों को खुश करने के लिए स्वर्णिम मध्यम वर्गीय नीति अपनाया था ताकि विरोधी खुश रहें, ठीक है। लुई फिलिप ने गद्दी, एक मिनट, लुई फिलिप ने गद्दी कब त्यागी? तो ये हो जाएगा अड़तालीस में त्यागी है, चौबीस फरवरी को त्यागी है, ठीक है। अठारह सौ बत्तीस में यूनान स्वतंत्रता संग्राम के बाद कौन सा शासक बना था? तो यहाँ देखिए ओटो बनेगा, इसमें यूनान का है ना तो ओटो बनेगा। चलिए वैज्ञानिक समाजवाद के जनक कौन है? तो बताइए, समाजवाद के जनक रट लीजिए ना, कार्ल मार्क्स हैं। कौन है? कार्ल मार्क्स है, याद रखिएगा बाबू। चलिए कार्ल मार्क्स यहाँ पे दिया है, कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स की जीवनी बड़ी मस्त है, पता है क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने बचपन की प्रेमिका से ही शादी कर लिया था। आगे मिलेगा आपको। लाल सेना का गठन किसने किया था? तो ट्रास्टकी ने किया था। कृषि दास प्रथा का अंत किसने किया था? तो ये हो जाए, कब हुआ था? तो अठारह सौ इकसठ में। किसने किया था? तो अलेक्जेंडर ने किया था। किसने किया था? अलेक्जेंडर ने किया था, याद रखिएगा।
कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, ये जो वर्ड है इसको समाजवादी घोषणा पत्र कहा जाता है, समझ जाओ सीधे। इसकी शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ अड़तालीस। अब कहिएगा सर याद नहीं हो रहा है, आ जाइए नीचे, आपको कुछ ट्रिक बताएंगे। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स ये दोनों मिल करके ये काम किए थे, बनाए थे। वार एंड पीस की रचना टॉल्स्टॉय, वार को टाल दो, ठीक है, टॉल्स्टॉय। और रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस का सम्राट या राजा को जार कहते हैं, अपने यहाँ राजा बोला जाता है, रूस में जार कहा जाता है। कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, कब? पाँच पाँच अठारह अठारह, नहीं समझे, पाँच तारीख पाँचवा महीना अठारह सौ अठारह में, पाँचवा महीना मई को बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा इनका जीवनी ही हम लिख दिए हैं। पाँच मई अठारह सौ अठारह में इनका जन्म हुआ। इन्होंने विधि की शिक्षा बोन विश्वविद्यालय और अठारह बरस के जब हो गए यानी छत्तीस साल की उम्र में बर्लिन विश्वविद्यालय में गए। और जब वो पच्चीस साल के हो गए, अठारह साल के बाद, अठारह से अठारह से पच्चीस साल गिनिएगा तिरालीस हो जाएगा। पच्चीस साल के बाद अपने जेनी से शादी कर लिया और एक साल बाद उनको दोस्त से मुलाकात हुई फ्रेडरिक एंगल, और इन्होंने साम्यवादी घोषणा पत्र अठारह सौ अड़तालीस में बनाया था। लेकिन सिर्फ अकेले प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ अठारह सौ चौंसठ में, और ये वाला चार बार पूछा गया है, इसको जूम करते हैं। यहाँ देखिए दास कैपिटल जो था इसकी शुरुआत कब हुई थी ये भी पूछा है, और किसने किया था तो कार्ल मार्क्स ने। समाजवादियों का बाइबिल किसे कहा जाता है तो दास कैपिटल को कहा जाता है। द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ 89 और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ चौंसठ, याद रखिएगा। उन्नीस सौ सत्रह के रूस की क्रांति के तत्कालीन कारण क्या है? रूस जार की निरंकुशता नहीं, प्रथम विश्व युद्ध, याद रखिएगा तत्कालीन कारण। यहाँ देखिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ अठारह सौ चौंसठ ऊपर बताए थे ना, तो द्वितीय वाला कमेंट कर दीजिए। यहाँ देखिए समाज साम्यवादी शासक का पहला प्रयोग कहाँ, तो रूस में सबसे पहला। अरे रूसी के बारे में पूरा है ही। चेका क्या है, तो चेका एक पुलिस दास्ता है, सेना की टुकड़ी, हाँ यहाँ पुलिस दास्ता हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन यूटोपियन नहीं है? यूटोपियन समझते हो? देखो कार्ल मार्क्स एक व्यक्ति हैं, कार्ल मार्क्स आए थे सुधारने के लिए पूरे समाज को कि भाई कोई निरंकुश नहीं रहे। तो कार्ल मार्क्स के पहले जो लोग सुधारने आए थे वो लोग कुछ सुधार नहीं, खाली सपना दिखाएं, लोगों को समझाएं। तो कार्ल मार्क्स के पहले के जो भी लोग हैं वो क्या यूटोपियन है, लेकिन इसमें पूछा गया यूटोपियन साम्यवादी नहीं है, तो कार्ल मार्क्स नहीं है, सिंपल। इनके पहले वाले लोग सब लोग हैं, ठीक है। अब लुई बल्ला वगैरह अब बता रहे हैं यही सब तो हैं यूटोपियन। देख लिए लुई बल्ला, इन्होंने बोला है राजनीतिक में घुस जाओगे तो समाज सुधार हो जाएगा। सेंट साइमन बोले हैं कि प्रत्येक को उनकी क्षमता के अनुसार कार्य दो, ठीक है, और कार्य के अनुसार पैसा दो। रॉबर्ट ओवन बहुत ही मस्त व्यक्ति हैं, ब्रिटिश के एक बहुत बड़े कंपनी के मालिक उद्योगपति हैं, याद रखिए ब्रिटेन के, ठीक है। इन्होंने कहा है कि एक संतुष्ट श्रमिक ही वास्तविक श्रमिक है। इन्होंने अपनी फैक्ट्री लीव नोनार्क स्थान पर बनाया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ देखिए, बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917 की क्रांति को हम लोग कहते हैं। 1917 में होता। लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ चौबीस, उन्नीस सौ चौबीस में हुई थी। बेचारा मर गया। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया गया था। महिलाओं ने भी आंदोलन कर दिया। ब्रेस्ट लियोवस की संधि किन दो देशों के बीच हुई थी? रूस, इटली, रूस, फ्रांस, रूस, इंग्लैंड, और ये चौथा ऑप्शन हो जाएगा रूस और जर्मनी के बीच हुई थी। अगला क्वेश्चन, रूस का पहला समाजवादी कौन था? प्लेखनोवा था। कौन था? प्लेखनोवा था। कार्ल मार्क्स का जन्म कब हुआ था? 1818 में हुआ था, 5 मई को। राजपुतीन कौन था? एक भ्रष्ट पादरी था जिसकी सेटिंग बेचारा रूस के राजा की पत्नी के साथ चल रहा था, जरीना नाम था, ठीक है। यहाँ दे जरीना से राजपुतीन का नाजायज संबंध था, ठीक है। हल्ला मत कीजिएगा, गांव में हल्ला हो जाएगा। देखो, लेनिन ने ब्रेस्ट ब्रेस्ट लियोवस की संधि किस राष्ट्र के साथ हुई? अरे यार अभी बताए थे जर्मनी में हुई थी। क्वेश्चन डबल ये हो गया है, ठीक है। और इस संधि में एक बटा चार भाग लेनिन को गंवाना पड़ा, पूरे रूस का एक बटा चार भाग लेनिन को गंवाना पड़ा था, ठीक है। बहुत बुराई भी हुआ था कि देखो सब गंवा दिया। नई आर्थिक नीति लेनिन ने ही दिया था। कब दिया था? लेनिन। पूरे रूस में सबसे बड़ा हीरो था तो लेनिन, याद रखिएगा लेनिन था। और इन्होंने नई आर्थिक नीति 1921 में दिया। दास कैपिटल किसकी रचना है? तो दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की रचना है, आपको अभी बताए थे दास कैपिटल, समाजवादियों का बाइबिल उन्नीस सौ सड़सठ। यहाँ देखिए, समाजवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन है? तो समाजवादी घोषणा पत्र के लेखक कार्ल मार्क्स है, ठीक है, काला मार्क्स। यहाँ देखिए, रूस के सम्राट को क्या कहा जाता है? अरे जार कहा जाता है जी, रूस में सम्राट को जार कहा जाता है। 1917 की रूसी क्रांति के समय किस जार का शासक चला था भाई? तो ये भी बता रहे हैं द्वितीय, कौन सा? जार निकोलस द्वितीय था उस समय। इसी की तो पत्नी थी जरीना, जिसका सेटिंग उसी के धर्मगुरु राजपुतीन से चल रहा था। एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है और अमेरिका में भी मजदूरों ने हड़ताल कर दिया, 1890 में हड़ताल कर दिया था एक मई के दिन ही। अमेरिका के मजदूर और यूरोप के मजदूरों ने हड़ताल कर दिया था। समाजवादियों का बाइबिल किसे कहा जाता है बताइए तो, तो ये हो जाएगा दास कैपिटल को। इसकी स्थापना कब हुई थी कमेंट में आप बताइए बाबू। अगला क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स ने किसके साथ मिलकर के कम्युनिस्ट घोषणा पत्र प्रकाशित किया? तो फ्रेडरिक एंगल्स ने दोस्त मिले थे, चौवालीस में मिले थे। कब मिले थे? चौवालीस में, याद रखिएगा। बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? लेनिन ने किया था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, फ्रांसीसी समाजवाद का विकास का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो ये हो जाएंगे कार्ल मार्क्स, सिंपल। अगला क्वेश्चन है, विश्व में साम्यवादी शासक की स्थापना सर्वप्रथम रूस में हुई थी, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं। अप्रैल थीसिस किससे संबंधित है, किसने तैयार किया? लेनिन ने तैयार किया था, ठीक है। 7 नवंबर 1917 को बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो ये भी बाबू साहेब किए थे, लेनिन। माँ उपन्यास के लेखक, ये 4 बार क्वेश्चन पूछा गया है। माँ उपन्यास के लेखक गोरकी थे, ठीक है। मेरी माँ तो बहुत गोरी है भाई, गोरकी, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? तो भाई चार्टिस्ट आंदोलन ये कहाँ से हुआ था? ब्रिटेन में शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, नवंबर 1917 में रूस की क्रांति के बाद से बाद सरकार की स्थापना हुई, लेनिन की सरकार की स्थापना हुई, इसके प्रधान लेनिन थे। समाजवाद शब्द का प्रयोग पहली बार किस वर्ष हुआ था? तो 1827 में हुआ था, ठीक है। लेसन 3, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? तो अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया में है, विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर, ठीक है, यहाँ कंबोडिया में। याद रखिए ये किसने बनवाया था? तो भारत के ही राजा बनवाएंगे ना। तो देखो 12वीं शताब्दी में, कब? बारहवीं शताब्दी, सबसे पहले 12वीं शताब्दी में सूर्यवर्मन ने इस मंदिर को बनाया। लेकिन ये राजा अंकोर वाट में थे कब से? तो चौथी शताब्दी में कंबोज राज्य बनाए, कहाँ पे? कंबोडिया के साइड में, ठीक। और 12वीं सदी में एक हिंदू मंदिर बनाया अंकोर वाट। और 16वीं शताब्दी में क्या हो गया? 16वीं शताब्दी में इस वंश का अंत भी हो गया, ठीक है। हिंद चीन में पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? पुर्तगाल का था। अरे भारत में सबसे पहले वास्को डी गामा पहुंचा, कब? चौदह सौ अंठानवे में पहुंचा था वास्को डी गामा। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते हैं, उनको कहा जाता है क्लोन। जो हिंद चीन, देखो मान लो कि ये हिंद चीन हो गया, यहाँ से जो फ्रांस के लोग आए थे ना, यहाँ बस गए थे, तो इन लोगों को क्लोन कहा जाता है, ठीक है। कुछ मंगाना हो तो जाके कहना पड़ा, जाके क्लोनवा के घर से लाओ। यहाँ देखो ने, सॉरी, नरोत्तम सिंह कहाँ के शासक थे? कंबोडिया के शासक थे, ठीक है। The history of the loss of Vietnam Phan Boi Chau ने लिखा है। किसने लिखा है? फान बोई चाऊ ने लिखा है। लेकिन अगर क्वेश्चन सॉरी, लेकिन आगे देखेंगे वो फान बोई चाऊ वाला, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, चलिए, फान बोई चाऊ 1903 में दुई तान होई एक संगठन बनाया था। समझिएगा ध्यान से, दुई तान होई एक स-, अब देखिए याद कैसे कीजिएगा, फान से धान याद रखिएगा, ठीक है, आ चाऊ यानी धान आ चाऊ होता है ना, आ यहाँ देखिए धान आ तान एक ही जैसा लग रहा है, ठीक है, तान आ होई या बोई कह सकते हो, तो धान बोई फान बोई चाऊ दुई तान होई कि धान होई। 1903 में एक संगठन बनाया। लेकिन अगर पूछ दे कि इसके नेता कौन है दुई तान होई के, देखो बनाया है फान बोई चाऊ ने, लेकिन नेता कौन है? तो नेता है कुआंग दे, ठीक है, कुआंग दे।
याद रखेंगे। अब यहाँ क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन ये है कि मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच समझौता हुआ था। एक था फ्रांस, एक था वियतनाम, दोनों में समझौता हुआ था 1946 में। इसे किस नाम से जाना जाता है? तो जिनेवा समझौता। बीच में लिख दो जिनेवा समझौता, फ्रांस और वियतनाम में। हाँ ठीक है। अब देखो अगला, एक मिनट, ये जिनेवा होगा, हनोई होगा, हनोई होगा। कमेंट में इसको बताइए, जिनेवा समझौता, हनोई समझौता आना चाहिए। अगला क्वेश्चन, किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगा करके अमेरिकी को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? रसेल। रसेल एक दार्शनिक था। अगला क्वेश्चन है कि हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिका का राष्ट्रपति निक्सन था। कौन था? निक्सन था। अब एक और चीज, हिंद चीन समझ रहे हो, जिस क्षेत्र पर हिंदुस्तान और चाइना का कब्जा हो उस हिंद क्षेत्र, हिंद चीन जो था कितना दूर में फैला हुआ था? तो तीन लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। याद रखिएगा तीन लाख वर्ग किलोमीटर या भी two point eight zero lakh वर्ग किलोमीटर, ये भी याद रख सकते हैं। हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय अमेरिका का राष्ट्रपति निक्सन था, ये तो आपका हो गया है। अगला देखिए, हुआ हुआ आंदोलन कैसा है? तो बौद्धिक धार्मिक आंदोलन है, बौद्ध धर्म का आंदोलन है, ठीक है, याद रखिएगा, जो उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था और इसी समय द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत भी हुई थी। इसके नेता याद रखो, हुआ हुआ आंदोलन के नेता क्या थे? हुइन फूसो थे। क्या थे? हुइन फूसो। यहीं पे लोग अपने आप को जला लेते थे आंदोलन में, और इस हुआ हुआ आंदोलन को एक नया व्यक्ति आके नेओ दिम दियम ने इसको खत्म कर दिया, क्रूरता से कुचल डाला। जेनेवा समझौता उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, याद रखिएगा। वियतनाम का एकीकरण अठारह सौ पचहत्तर, ठीक है, ये उन्नीस सौ चौवन अठारह सौ चौवन, चलो ठीक है, अठारह सौ पचहत्तर में एक मिनट, थोड़ा सा ये क्वेश्चन में हमको डाउट लग रहा है, ये ना अठारह ये वाला नहीं होगा, उन्नीस सौ पचहत्तर होना चाहिए, ठीक है, यही होगा। अनामी दल के संस्थापक ये ऊपर दिया है यहाँ पे, जोनु गोएन आई, कौन आई? ये अनामी दल के संस्थापक थे। दिएन वियन फू सो ये भी थे कि युद्ध में कौन बुरी तरह पराजित हुआ? तो फ्रांस हुआ। ये ऐसे ही जहर की तरह नाम उधर का होता ही है, कहाँ पे चाइना वगैरह जाओगे तो ऐसे ही नाम होता है। क्रांतिकारी संगठन दुई तान होई के नेता कौन थे? अभी बताए थे, कुआंग दे थे। बहुत लोग फान बोई चाहो मार दे, अरे कुआं देखो दुई तान होई की स्थापना किए थे कौन? फान बोई चाहो, लेकिन कोई जरूरी है कि जो स्थापना करे वही नेता रहेगा। कुआंग दे नेता थे, आपका आंसर ये वाला हो जाएगा, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन है, जापान ने हिंद चीन पर कब कब्जा किया था? तो जापान ने हिंद चीन पर 1840 में कब्जा किया था।
पर्ल हार्बर किस किसने पर्ल हार्बर पर किसने आक्रमण किया था? जापान ने। अब समझिएगा, इधर है मान लो जापान और इधर है अमेरिका, तो अमेरिका का एगो सेना रहती थी जिसका नाम था पर्ल हार्बर, 1941 की बात है, ठीक है। जापान सोचा कि हम भी अमीर हो रहे हैं, मजबूत हो रहे हैं, अमेरिका भी सोचा हम भी, तो जापान सोचा एक उपाय करते हैं, इस पर इसके सेने पर बम फेंक देते हैं बिना बताए, ताकि कमजोर हो जाएगा, एक नंबर हम हो जाएंगे। तो यही पर्ल हार्बर पर जापान ने बम फेंक दिया। लेकिन उसके कुछ दिन बाद ने भी अमेरिका ने भी बदला लिया, जापान को इतना मार मारा कि सात पुश्त तक लंगड़ा लोग पैदा हुए। वही है आपका कौन सा परमाणु बम फेंका था। यहाँ देखिए, रविवार को सात दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस को पर्ल हार्बर पर जापान द्वारा आक्रमण किया गया था। पुर्तगालियों ने कहाँ अपना केंद्र बनाया था? मलक्का में। कब बनाया था व्यापारिक केंद्र? व्यापारिक केंद्र होगा, ठीक है। अपना व्यापारिक केंद्र कहाँ बनाया था? मलक्का में 1510 में बनाया था। कब बनाया था? 1510 में, ठीक है। देखिए अगर आपको डाउट लग रहा है ना तो आप जा करके कल वाला वीडियो देखिए, एक वीडियो में पूरा इतिहास कंप्लीट, उसमें ट्रिक भी बहुत शानदार शानदार है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे वियतनाम युद्ध की समाप्ति किस अमेरिकी अमेरिकी राष्ट्रपति के समय हुई थी? तो निक्सन, निक्सन ही हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? निक्सन। हो ची मिन्ह का शाब्दिक अर्थ होता है पथ प्रदर्शक, यानी कि रास्ता को बदलने वाला, ठीक है, मतलब रास्ता दिखाने वाला, सॉरी। वियतनाम की क्रांतिकारी दल 1925, ये आपको याद रखना, वियतनाम क्रांतिकारी दल उन्नीस की हटा दो, वियतनाम क्रांतिकारी दल की स्थापना 1925, वियतनाम कांग सांगदेन जिसे वियतनाम कम्युनिस्ट पार्टी कहा जाता है 1930 में, ठीक है, ये याद रखिए इसकी स्थापना हुई थी। वियतनाम लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा 1945, ठीक है। अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण सूर्यवर्मा द्वितीय ने करवाया था 12वीं शताब्दी में। या देखिए ये भारत के थे लेकिन वहां जाके बनाए थे। अमेरिका ने रबड़ के बागान पर किस रसायन का प्रयोग किया? Agent orange. अब याद नहीं होगा ना तो बताइए, एजेंट समझते हैं ना, एजेंट, ऑरेंज माने संतरा, तो वही याद रखिएगा, ठीक है। अमेरिका ने पूरा का पूरा बागवानी पर, बगीचे पर पूरा रसायन छिड़का दिया, पूरा पत्ता जल गया, ठीक है। यहाँ पे एक और हथियार का नाम देख लो, ठीक है, नापाम, यह एक प्रकार का ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो अग्नि बम में मिला दिया जाता है। और ये क्या करता है? ये गैसोलीन से मिलके बनता है। अगली अग्नि बम में गैसोलीन, गैसोलीन का काम है शरीर से चिपक जाना, ठीक है। अग्नि बम इसको जलाएगा तो जब तक चिपका रहेगा शरीर जलेगा, ठीक है। तो ये सब अमेरिका का दिमाग है, ठीक है, बेमौत मारता है। कंबोडिया फ्रांस का संरक्षित राज्य कब बना? तो ये देखिए इसका मतलब डायरेक्ट समझ लो, फ्रांस ने कंबोडिया पर अधिकार किया अठारह में, समझ गए। और एक और बात बता दें कि अगर बात करें ऐसे करके कुछ हिंद चीन है, ठीक है, जिस तरह भी हो, तो इधर से जो फ्रांस आया था तो सभी देश व्यापार करने आए थे, लेकिन फ्रांस एक ऐसा देश है वो यहाँ अधिकार करने के उद्देश्य से आया था। कंबोडिया पर इधर है, इसको अठारह में कंबोडिया पर अधिकार कर लिया। यहाँ लिख भी दिए हैं कि अगर बात करें तो अठारह में सैन्य संधि भी किया था, अठारह में क्या किया था, कंबोडिया पर अधिकार कर लिया, ठीक है। यहाँ थोड़ा और लिख दिए कि 1904 में लाओस पर अधिकार कर लिया फ्रांस। और कंबोडिया की राजधानी कहाँ है, तो नाम पेन, याद रखिएगा। कोई चीज़ को नहीं पढ़ना होता तो कहता है ना ना पेन, तो वही नाम पेन कंबोडिया की राजधानी। लाल खमेर किसकी सेना है, तो लाल खमेर आपका यहाँ पे हो जाएगा पोल पोट, ये हो जाएगा सिंहानुक की सेना है। अब नरोत्तम सिंहानुक कौन थे, तो कंबोडिया के शासक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वियतनाम, देखिए हम जो बोल रहे हैं ना साइड में क्वेश्चन के बाद भी जो समझा रहे हैं उसको भी ध्यान से सुनिए, उसमें भी क्वेश्चन है, ठीक है। वियतनाम में तोकिम फ्री स्कूल किस उद्देश्य से स्थापित हुआ, तो याद रखिएगा यहाँ पे उन लोगों को तो वियतनाम में इसलिए स्थापित किया गया था ताकि हम लोग भी अंग्रेजी वहाँ के लोग सीख सके, तो पश्चिमी शिक्षा के लिए। अरे पश्चिम में क्या पढ़ता है, अंग्रेजी सब ना है, तो वहाँ के अंग्रेजी शिक्षा। यहाँ देखिए लियोनियो हस्कत किसकी सामाजिक पार्टी है, तो ये पाथेट की सामाजिक पार्टी, जिसका अर्थ भी अलग होता है, तो यहाँ पे लियोनियो हस्कट का यहाँ देख लीजिए। अब बात करें कि वियतनाम जो था, वियतनाम ऐसे मान लो है तो नीचे का वियतनाम और ऊपर दो हिस्सा में टूट गया था, तो नीचे वाले का तो यहाँ पे फ्रांस था ही, लेकिन और भी यहाँ के लोग लड़ रहे थे कि हम कब्जा करेंगे। यहाँ के जो राजा थे, ठीक है, दक्षिण भारत में तीन सौतेले भाइयों जिसका नाम था सुगम फूमा, एगो नाम फूमा एगो का नाम फूमी, याद रखिएगा। लेकिन सबसे अच्छा था सुगम बोंग, जिसको पाथेट भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। हुआ हुआ आंदोलन के नेता कौन थे, तो यह हुइन फूसो हुआ हुआ के आंदोलन के नेता थे। अगला क्वेश्चन, हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं, तो हिंद चीन में कौन आ जाएंगे, चीन, वियतनाम, लाओस, उसके बाद से हिंद चीन वियतनाम लाओस, और यहाँ पे कंबोडिया वियतनाम और लाओस, यही आपका हो जाना चाहिए, कंबोडिया वियतनाम और लाओस, ठीक है। यहाँ देखिए तो 1946 में हिंद फ्रांस और वियतनाम में हनोई समझौता हुआ था, बोले थे ना, वहाँ पे टिक मार लीजिएगा, हनोई ही होगा, जिनेवा नहीं होगा, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, वियतनाम में तोकिम फ्री स्कूल 1907 में स्थापित हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, 6 मार्च 1946, वही बात है, में फ्रांस और वियतनाम में हनोई समझौता हुआ था। कौन सा समझौता, हनोई समझौता। वियतनाम स्वतंत्रता लीग की स्थापना किसने की थी, तो हो ची मिन ने किया था। इसका दूसरा नाम जानते हो क्या है, यहाँ देखो वियतनाम स्वतंत्रता लीग का दूसरा नाम है वियत मिन। तो क्वेश्चन दो बार मस्ट भी है, वियत मिन का स्थापना किसने किया था, तो ये हो जाएगा हो ची मिन ने किया था। इंडो चाइना को किस देश ने अपने उपनिवेश के रूप में विकसित किया, तो ये हो जाएगा फ्रांसीसियों ने न किया था, यहाँ पे आए थे उपनिवेश बनाने, उपनिवेश माने गुलाम बनाने। फ्रेंच इंडो चाइना की स्थापना कब हुआ था, तो याद रखिएगा फ्रेंच इंडो चाइना अठारह सौ सतासी, ठीक है।
चार लेसन मस्त है। गांधी जी ने दांडी मार्च की शुरुआत कब हुई? तो मार्च में शुरू किए हैं जी, मार्च में बारह मार्च हो जाएगा। दांडी मार्च लिख रहा है ना, दांडी यात्रा लिख रहा है ना, दांडी, इसे नमक सत्याग्रह भी कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, यहाँ लिख भी दिए हैं कि 12 मार्च 1930 को शुरू हुआ, अगले महीना में छः मार्च, छः अप्रैल को दांडी मार्च शुरू हुआ। अब जब ये ख़त्म हुआ और जब ये दांडी मार्च खत्म हो गया तो गांधी जी सोचे कि एक बार और आंदोलन शुरू कर देते, इसी दिन 6 अप्रैल को ही सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिए। तो आपसे पूछा जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ, तो 6 अप्रैल को शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी, कब की थी असहयोग आंदोलन की शुरुआत? तो 1 अगस्त को 1920 को असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। यहाँ पूरा का पूरा लिख दिए, 1 अगस्त को असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन को सभी लोगों ने निभाया, अंग्रेजों का कोई सहयोग नहीं किया, लेकिन यूपी बिहार को तो जानते ही चौरा चौरी कांड में चल रहा था असहयोग आंदोलन। अब पुलिस ने लोगों को मारा, बस लोगों ने पुलिसों को जला दिया। 1922 में 22 पुलिसकर्मी को जिंदा जला दिया, जिसे चौरा चौरी हत्याकांड कहते हैं, ठीक है। 5 फरवरी को जलाया गया और 7 दिन बाद यानी 12 फरवरी को असहयोग आंदोलन बंद कर दिए गांधी जी। और गांधी जी जैसे ही बंद किए तो ठीक उसके अगले महीना में 10 मार्च को गांधी जी को जेल में डाल दिया अंग्रेज सब, मुंबई जेल में। याद रखिएगा कौन जेल में? मुंबई जेल में। गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किस कार्य से किया? तो ये बात दांडी मार्च से किए थे ना, वहीं पे ना खत्म हुआ तब तक दूसरा शुरू कर दिए। निम्नलिखित में से किस समझौता को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है? तो गांधी इरविन समझौता को दिल्ली समझौता और गांधी अंबेडकर को पूना समझौता, पूना पैक्ट। यहाँ लिख भी दिए हैं आपको, गांधी इरविन दिल्ली और अंबेडकर वाला पूना पैक्ट। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस की कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने किया था और उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी बने थे, लेकिन ये पूछा है संस्थापक तो हो जाएगा ए ओ ह्यूम, ठीक है। यहाँ लिख भी दिया है कि कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में मुंबई में के कांग्रेस में पहली बैठक कहाँ पे हुई थी? तो ये भी पूछता है कि कांग्रेस की जब स्थापना हुई थी पहली बैठक कहाँ पे हुई थी? तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में हुई थी, जिसके संस्थापक ए ह्यूम थे। और यहाँ पे कलकत्ता में पहली बार मीटिंग हुआ था तो व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष बने थे। नहीं, पहला मीटिंग हुआ था, सॉरी मुंबई में हुआ था। ट्रिक था बक मई बक, ठीक है, ब आ क, तो पहला मीटिंग बम्बई, दूसरा कलकत्ता, बक मई, तीसरा मद्रास, चौथा इलाहाबाद, ठीक है। चलिए आर्म्स एक्ट, आर्म्स लिख दिए, आर्म्स एक्ट लिट्टा ने लगाया था। अभी आर्म्स एक्ट होता क्या है? तो देखो किसी भी भारतीय को हथियार नहीं रखना, यही है आर्म्स एक्ट। यहाँ पे लिख दिए हैं कब, तो लिट्टा ने लगाया था अठारह सौ उनासी में, और वर्नाकुलर एक्ट माने पेपर पर प्रतिबंध 1878 में लगा था। लेकिन अगर गूगला से पूछिएगा ना, आर्म्स एक्ट बताता जानते हो कब है? ये बताता है जब वर्नाकुलर एक्ट पारित हुआ था तब बताता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी जी लखनऊ समझौता 1916 में किए थे, ठीक है। इसी समय एक व्यक्ति से मुलाकात हुई थी, जिन व्यक्ति का नाम था, बिहार के थे राजकुमार शुक्ल। रॉलेट एक्ट क्यों पारित हुआ भाई? तो रॉलेट एक्ट क्रांतिकारी गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए। इतना ना गांधी जी आंदोलन शुरू कर दिए कि आंदोलन को देख करके अंग्रेज हो गए नाराज और उन्होंने लगा दिया रॉलेट एक्ट कि अब आंदोलन नहीं होगा, कोई भी आंदोलन करेगा तो बिना वकील, बिना दलील, बिना अपील के जेल में, ठीक है। अब बता रहे कब पारित हुआ, तो 21 मार्च को हुआ पारित। ट्रिक याद था, बहुत मस्त वीडियो में देखिएगा। 21 मार्च को हुआ पारित, 6 को हुआ हड़ताल, 9 को सत्यपाल किचलू हो गए गिरफ्तार, ठीक है। तो ये 6 को हड़ताल हुआ था, 9 तारीख को क्या हुआ था, सत्यपाल और किचलू गिरफ्तार हो गए थे, ठीक है। और उसी के बाद जब गिरफ्तार हुए तो लोगों ने आंदोलन किया 13 अप्रैल को, जिसे और वहीं पे जालियांवाला बाग हत्याकांड हो गया 13 अप्रैल 1919 में। अब पूरा डेटा एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। निम्नलिखित में से किस नाम, किसका नाम बादशाह खान या सीमांत गांधी है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान का नाम है। 1929 में इन्होंने खुदाए खिदमतगार एक संगठन बनाया जिसे लाल कुर्ती आंदोलन भी कहते हैं। आपको बताया था ना, लाल कुर्ती आंदोलन 1929, जिसको एक और नाम से जानते हैं खुदाए खिदमतगार, ये खान अब्दुल गफ्फार खान का है, जम्मू कश्मीर से। यहाँ देखिए पूना पैक्ट किसके मध्यस्थता में हुआ? गांधी जी और अंबेडकर के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन है जालियांवाला बाग हत्याकांड के उपरांत किसका संग, अब देखो जालियांवाला बाग हत्याकांड के ऊपर उपरांत किसका संगठन किया गया, किसका गठन किया गया? अरे जालियांवाला बाग को जांच करने के लिए कि भाई जो घटना हुआ है सही में हुआ है क्या, उसको हंटर कमीशन बोलते हैं। हंटर कमीशन का गठन हुआ था। अगला है क्वेश्चन, यहाँ देखिए भारतीय राष्ट्रवाद के उदय के समय प्रमुख कारण क्या थे? भारतीय राष्ट्रवाद उदय का सबसे प्रमुख कारण क्या है? तो सबसे प्रमुख कारण राष्ट्रवाद का उदय का क्या हो जाएगा? अंग्रेजी समाज साम्राज्यवाद के विरुद्ध असंतोष, यही आपका हो जाना चाहिए, यही होगा, ठीक है। गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना क्यों की थी? तो ये नमक कानून को भंग करने के लिए किए थे। देखिए रंपा विद्रोह 1916, याद रखेंगे ये सब, ये सब तो वन शॉट है। बताइए जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि 1911 में बंगाल का विभाजन किसने किया था? तो यहाँ देखिए किसने किया था, तो ये हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग। अब कहेगा सर बंगाल कभी टूटा भी था का? बंगाल विभाजन को वापस लिया गया था, क्या लिया गया था? वापस। 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को बीचों बीच तोड़ दिया, फिर 1911 में इसे फिर वापस लेके फिर जोड़ा गया। लेकिन जिस चीज़ में एक बार दरार हो जाती है ना, वो फिर कभी ज़िंदगी में नहीं जुड़ता है। डायलॉग है यहाँ देखिए। पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में रखा गया था? उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। किसने रखा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने रखा था, ठीक है, याद रखिएगा। मुंबई में कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना 1934 में हुई थी, ठीक है। गद्दर पार्टी की स्थापना किसने किया था? लाला हरदयाल ने किया था। और गद्दर पत्रिका भी है, ये भी लाला हरदयाल ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? तो 1925 में के बी हेडगेवार ने किया था, ठीक है। गांधी जी ने नमक कानून किस तिथि को भंग किया था? नमक कानून, एक मिनट, गांधी जी ने नमक कानून किस तिथि को भंग किया? भंग किया होगा तो ये तो खत्म हुआ था, मतलब 6 अप्रैल को। इसी समय एक और आंदोलन शुरू किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। हिंद स्वराज पुस्तक किसकी है? वाह, हिंद स्वराज बाबा जी किधर है? गांधी जी, मोहनदास करमचंद्र गांधी की है। अगला यहाँ देखिए, ये उन्होंने 1909 में लिखा था। और किसने 1920 में ताशकंद में कम्युनिस्ट, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की थी? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका हो जाएगा एम एन रॉय ने किया था। अलीगढ़ आंदोलन का नेतृत्व सर सैयद अहमद खान ने किया था, ठीक है। वेदों की ओर लौटो ये दिए थे कौन? दयानंद सरस्वती, इन्होंने दिया था। और आर्य समाज की भी स्थापना किए थे 75 में, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। तो यहाँ लिख भी दिए हैं कि दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज मुंबई में 1875 में किए थे, ठीक है। यहाँ देखिए स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वराज दल यानी स्वराज पार्टी के अध्यक्ष थे कौन? सी आर दास और जवाहरलाल सॉरी मोतीलाल नेहरू इसके सचिव थे। कौन थे? सचिव थे, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू मत मार दीजिएगा, यहाँ लिख भी दिए हैं आपको पूरा का पूरा, ये आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है किस तिथि को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया? तो 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने किया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुआ था? तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक वैसे हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, सुभाष चंद्र बोस ने किया था, बोस ने किया था, ठीक है। यहाँ देखिए वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान हुआ था? तो बारदोली सत्याग्रह याद है ना, 1928 बारदोली सत्याग्रह, ठीक है, इसी समय दिया गया था सरदार की उपाधि। बारदोली सत्याग्रह ये हुआ था। नेहरू रिपोर्ट भी 28 में हुआ था। साइमन वापस जाओ के नारा 28 में ही लगा था, लेकिन साइमन कमीशन का गठन 27 में हुआ, तब ना वो 28 में आया था। तो ये तीनों आप याद रखेंगे। असहयोग आंदोलन की बात करें हम अगर आपसे, किसका बात करें? असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में? तो कलकत्ता में हुआ था 1920 में असहयोग आंदोलन 1 अगस्त को हुआ था। श्रमिक विवाद अधिनियम कब लगा? यहाँ पे श्रमिक विवाद अधिनियम में बहुत डाउट ज़्यादा आ गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ आंसर नोट भी नहीं किए हैं। और श्रमिक विवाद आंदोलन थोड़ा सा आप इसको देखिएगा, ध्यान से हमको उतर गया है ये श्रमिक विवाद आंदोलन, एक बार इसको देख लीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि इधर उधर बताने से कोई फायदा है नहीं। चलो यहाँ देखो, अली मुसालियर, ये याद है ना केरल वाली घटना, अली मुसालियर ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं आप मोपला विद्रोह कहाँ पे हुआ था, केरल में हुआ था, ठीक है। अगला है यहाँ पे देखिए, खलीफा पद की समाप्ति तुर्की के में कब संपन्न हुआ, तो ये हुआ था 24 में खलीफा पद की समाप्ति कर दी गई थी, ठीक है। मुस्लिमों का धार्मिक गुरु जो तुर्की में बसते हैं। दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी किस वर्ष वापस आए थे, 1915 में फाइनल आ गए और 1916 में उन्होंने अधिवेशन में भाग लिए थे। गांधी जी ने गोलमेज सम-, किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तीन गो गोलमेज सम्मेलन हुआ था, कितना, तीन। तीस से गिन लो, 1930 में पहला, 31 में दूसरा और 1932 में तीसरा, तो दूसरा में भाग लिए थे, ठीक है, याद रखिए। और तीनों में भाग लिए थे कौन, भीमराव अंबेडकर, ठीक है, और एक और व्यक्ति थे कौन, शत्रु नाम के थे। साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया, तो ये आया था 1928 में, 17 में प्लानिंग किया गया, 18 में आया था। कांग्रेस साम्यवादी दल की स्थापना किस वर्ष हुई थी, तो 1934 में, ऊपर बताए थे। कमेंट अगर आप सही से देखेंगे तो बता देंगे। गांधी जी को महात्मा किसने कहा था, रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था। रविंद्रनाथ ठाकुर भी लिखा है या टैगोर, इन्होंने गांधी जी को महात्मा कह के बुलाया था। सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा मैकडोनाल्ड, रेमजे मैकडोनाल्ड ने किया था, ठीक है, याद रखिएगा कि रेमजे मैकडोनाल्ड कौन था, तो ये ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। ताना भगत आंदोलन किस आदिवासी में हुआ था, तो ये उरांव जनजाति का है। किस जनजाति का, उरांव जनजाति। गांधी जी कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने, 1924 में बने थे। कब बने थे, 1924 में। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चलाया गया था। और ट्रिक याद है ना, बहुत ही शानदार आपको ट्रिक भी बताए थे। एक ही ट्रिक में गांधी आंदोलन पूरा याद, शॉर्ट्स में भी जा करके देख सकते हैं बाबू, वो पूरा का पूरा एक ही वीडियो में संपूर्ण गांधी जी का आंदोलन है, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा भारत छोड़ो 1942 में और 47 में छोड़िए दिए। इल्बर्ट बिल कानून कब पारित हुआ, तो इल्बर्ट बिल हुआ था आपको उनतीस तीस नहीं तिरासी में हुआ था, एटी एटी थ्री में, ये कंफर्म है। इल्बर्ट बिल क्या है, तो पहले के नियम जानते हो इल्बर्ट बिल में क्या होता था, पहले के नियम था कि अंग्रेज जो जज हैं वही सिर्फ अंग्रेजों को सजा सुना सकते हैं, लेकिन बाद में इल्बर्ट बिल के बाद ऐसा नियम लगा कि नहीं, भारत के लोग भी पढ़े लिखे हैं, यहाँ भी जज अगर हैं तो ये भी अंग्रेजों के लिए, यूरोपियों के लिए सजा सुना सकते हैं। तो ये आपका पूरा का पूरा इसमें कितना लेसन तक, यहाँ 45 इल्बर्ट बिल, ये बहुत ही मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए साबित रहा। अब फिर इसके आगे अगला वाला टॉपिक हम लोग देखते हैं।
अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि वयस्क मताधिकार माने नौजवान लोगों को वोट देने का अधिकार इंग्लैंड में कब दिया गया था? तो भाई 1918 में, एक जगह दिया था 1928, महान महान ऐसा है, ये सब फालतू चीज़ है। 1918 में वयस्क मताधिकार का अधिकार दिया गया था, ठीक है। Akhil Bharatiya trade union Congress, all India trade union Congress की स्थापना 1920 में हुआ था, ठीक है। मुंबई में पहला कारखाना कब बना? तो तिर-, तिरपन में बना था, अठारह सौ तिरपन होना चाहिए। तो यहाँ पे दिया है कौन सा, डी नंबर आंसर दिया है, इसको टिक कर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे भी देख लीजिए 1907 में मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, पहली बार भारत का लौह इस्पात कंपनी था, भारत का पहला लौह इस्पात कंपनी जो था इस्पात संयंत्र जमशेदपुर झारखंड में स्थापित हुआ था, उस समय ये बिहार में था, ठीक है। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? तो आप बताइए, सेफ्टी रहेगा तो आप एकदम फ्री घूमेंगे कि नहीं? तो हम्फ्री डेवी ने सेफ्टी लैंप का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन है कि भारत में Tata hydro electronic power station की स्थापना 1910 में ये टाटा के द्वारा किया। 1907 में लौह इस्पात और 10 में तीन साल बाद से टाटा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की स्थापना हो गई। निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक क्रांति का कारण नहीं है? भाई धर्म को सुधारना ही कारण थोड़े है, औद्योगिक कारण मतलब मर-, मन, सॉरी, मशीन का आ जाना। जल शक्ति से चलने वाले पावर लूम का निर्माण किसने किया? आर्कराइट ने किया था। किसने? रिचर्ड आर्कराइट ने किया था। अब ये जल शक्ति से चलता था जिसको कहते हैं स्पिनिंग फ्रेम। इसका ट्रिक भी शॉर्ट्स में पड़ा है, इस लेसन का पूरा का पूरा ट्रिक है, ठीक है। बहुत ही शानदार फ्लाइंग किस वाला है, अब देखे है ना, तो यही हो जाएगा स्पिनिंग फ्रेम। आर्कराइट ने जल संधि किया था, ठीक है। याद देखिए वाष्प इंजन का आविष्कार किसने किया? जेम्स वाट ने किया था। किसने किया था? जेम्स वाट ने किया था। All India trade union Congress A I T U C के अध्यक्ष लाला लाजपत राय, याद रखिएगा किसे बनाया गया? पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना अठारह सौ पंचानवे, पन है ना पंचानवे और पंजाब एक ही जैसे लिखा रहा है, कहीं कहीं अठारह सौ चौरानवे भी दिया है, ठीक है। तो इसको भी टिक अप कर सकते हैं, गूगला से पूछिएगा तो ये बताएगा। ये तो बड़ी आसान है याद करना। इंडियन बैंक तो पहले याद रखिए बैंक ऑफ इंडिया पहले इंग्लिश, इसी को पलट दीजिए, ठीक है, तो छः में एक हो जाएगा, सात में हो जाएगा। बैंक ऑफ इंडिया 1906 और इंडियन बैंक 1907। अब बात करते हैं कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ये हो जाएगा 1911 और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहाँ पे देखिए तो 1810 से लेकर के 1880 तक लगभग 70 सालों में लंदन की आबादी 10 लाख से कितना बढ़ हो गया? 50 लाख हो गया। 1810 में 10 लाख था और 80 में हो गया 50 लाख, ठीक है। यहाँ देखिए लंदन में भूमिगत ट्रेन चला था कब? माने जमीन के नीचे, या अठारह में, ठीक है। यहाँ देखिए एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में सिंगापुर का उदय हुआ था अठारह उन्नीस सौ पैंसठ में सिंगापुर आज़ाद हो गया, ठीक है। पटना गोलघर की स्थापना 786 याद है आपको, 786, तो यहाँ याद रखिए ना 786, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए।
अगला देखिए, मगध साम्राज्य के प्राचीनतम राजधानी कहाँ है? तो राजगीर था। सबसे पुराना राजधानी मगध का राजगीर था, उसी को बोलते हैं राजगीर। मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र की यात्रा किसके समय में किया था? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में भेजा था, क्योंकि मेगास्थनीज को भेजा गया था सेल्यूकस निकेटस ने अपनी बेटी को देखने के लिए, क्योंकि सेल्यूकस निकेटस आए थे युद्ध करने किससे? चंद्रगुप्त मौर्य से। तब तक कि चंद्रगुप्त मौर्य इनकी बेटी को ही क्या किए, पटा के विवाह कर लिए। अब ये बेचारे को भागना पड़ा किसको? सेल्यूकस निकेटस को वापस, और जा करके मेगास्थनीज को भेजे कि जो तो देख तो बेटी कैसन है, ठीक है। तो ऐसा हो गया था कुछ मामला। अब देखिए, लंदन में प्राथमिक अनिवार्य शिक्षा कब, ओहो इसमें तो ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है, मार दीजिए इनमें से कोई नहीं, सत्तर मार लीजिएगा, इसमें ऑप्शन है ही नहीं, मिस्टेक हो गया है, अठारह सौ सत्तर मार लीजिए बाबू। पटना में गोल घर के निर्माण, डबल डबल कैसे क्वेश्चन हो गया है। चलिए यहाँ पे अठारह सौ सत्तर ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन अगला देखिए, आधुनिक नगरों का विकास कब से शुरू हुआ भाई? तो आधुनिक नगरों का विकास माने आधुनिक नया जमाना बना जब मशीन वशीन आया तब ना टाउन शहर बना जी, औद्योगिक क्रांति से, याद रखिएगा, मशीनों का जमाना, ठीक है। भूमंडलीकरण की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। भूमंडलीकरण, वैश्वीकरण, जिसमें करण करण आएगा ना अधिकतर समझ लीजिएगा उन्नीस सौ नब्बे ही होगा, ठीक है, इसमें दिमागे नहीं लगाना है। विश्व आर्थिक मंदी उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवालीस में। अगला क्वेश्चन है कि पहले विश्व बाजार के रूप में कौन सा शहर उभरा? अलेक्जेंड्रिया, यूनान वाला याद है ना, सबसे पहले अलेक्जेंड्रिया, आपको क्या बोलते हैं, क्या नाम था, विश्व विजेता सिकंदर सबसे पहले व्यापार को शुरू किया था अलेक्जेंड्रिया में। सिकंदर कहाँ का निवासी था? यूनान का निवासी था। कहाँ का निवासी था? यूनान का निवासी था। अगला क्वेश्चन देखिए, आलू अकाल किस देश में होता है? अरे आलू नहीं मिल रहा था, ठीक है, तो अ से आलू, अ से आयरलैंड, याद रखिएगा, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे, ठीक है। तो आप कमेंट में कीजिए डब्ल्यू एच ओ की स्थापना, तो इसका ट्रिक क्या था, एच को सटाइए, आठ की तरह दिख रहा है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़तालीस, आठ ये दिख रहा है कि नहीं, अड़तालीस, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। धन निष्कासन के सिद्धांत यानी धन के बहिर्गमन का सिद्धांत दादा भाई नौरोजी कह रहे थे कि सारा धन ढो के ले जा रहा है अंग्रेज, कहाँ पे? अपने इंग्लैंड में। इसी को धन निष्कासन, धन को निकाल रहा है, यहाँ से ले जा रहा है वहाँ। दादा भाई नौरोजी बहुत समझदार थे दादाजी, ठीक है। यहाँ देख, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील को लागू किया? तो ये रूजवेल्ट हो जाएंगे, ठीक है, न्यू डील रूजवेल्ट। गुटेनबर्ग का जन्म हुआ था जर्मनी में, किस देश में? जर्मनी में हुआ था। भारतीय प्रेस का प्रारंभ विलियम वोल्ट ने कब किया था? तो सत्रह सौ छियासठ में किए थे, ठीक है, भारत में प्रेस की शुरुआत हुई थी। रूसो कहाँ का था? रूसो रूस का नहीं, फ्रांस का था, ठीक है।
हरिजन पत्रिका, हरिजन, गांधी जी ने हरिजन पत्रिका का प्रकाशन किया था। इसकी भी बहुत प्यारा एक कहानी है, लेकिन आगे हम लोग देखते हैं, एग्जाम से मतलब अभी रखते हैं क्योंकि आपका रिजल्ट मेरे लिए बहुत कुछ है बाबू, ठीक है। भारतीयों द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट था। क्या था? बंगाल गजट। और पहली बार बंगाल गजट को 1880 में J K Hicky, James Augustus Hicky ने बंगाल गजट भारत का पहला पेपर था। 1821 में संवाद कौमुदी, सुनिए, राजा राम मोहन राय ने दो पत्रिका बनाया, एक संवाद कौमुदी, एक मिराथुल अखबार, समझिएगा। तो संवाद में ब है ना तो ये बांग्ला भाषा में, मिराथुल में र है तो ये फारसी में लिखा गया था, ठीक है। ये इक्कीस में, ये बाईस में, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद से मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन नहीं है, मतलब ये एग्जाम में पूछा गया है कि सोमनाथ पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? ईश्वर चंद्र। सोमवार को ईश्वर की लोग पूजा करते हैं, तो सोमनाथ पत्रिका ईश्वर चंद्र कब? अठारह सौ अंठावन में। अमृत बाजार पत्रिका के संपादक मोतीलाल घोष और सुशीर, सुशीर हो जाएगा, सुशीर कुमार घोष ने किया था। लेकिन ये इंपॉर्टेंट आपका सबसे है, ये भी बाल गंगाधर तिलक की भी दो पत्रिका, केसरी और मराठा। आपको बताया था ना कि केसरी बाल, बालक पहले बचपन में केसर खाएगा, फिर क्या खाएगा, बड़ा होकर पराठा खाएगा। तो बाल गंगाधर तिलक, केसरी और मराठा, तो दो गो इसमें तीन इंपॉर्टेंट है। अब बता रहे हैं क्या क्या। सबसे पहले पहला याद रख लीजिएगा जेम्स अगस्टस हिकी, उसके बाद से राजा राम मोहन राय की दोनों पत्रिका, उसके बाद से आपको याद रख लेना है सोमनाथ पत्रिका ये वाला, और ये बाल गंगाधर तिलक वाला ये वाला, ये नहीं यूँ पूछता है, ठीक है। तो ये आपको पूरा का पूरा लेसन समझ में आया होगा। तो अगर आपको पूरा लेसन समझ में आया है तो कमेंट कीजिए कि कितने लोगों को ये पूरा का पूरा नोट्स ये चाहिए ऑब्जेक्टिव का। ये पूरा देखिए, पूरा ऑब्जेक्टिव है, यहाँ हम ऊपर से नीचे ला दे रहे हैं, बाप रे कितना ऑब्जेक्टिव है जी। आ जाओ थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा, हाँ देखिए ये पूरा का पूरा देखिए एग्ज़ाम डोज। अगर आप एग्ज़ाम डोज ले करके जाएंगे, ठीक है, ये कोई पॉइजन नहीं है, ये बहुत ही बढ़िया है। और इस लेसन को आप संपूर्ण तरीका से आप कंप्लीट कर चुके हैं। इतिहास का पूरा का पूरा मतलब कि क्या बोलते हैं, मतलब राम नाम का सत्य हो गया है। तो इतिहास पूर्ण तरह से आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको समझ में आया होगा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको कमेंट कीजिए ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक जाए और मेहनत मेरा सफल है। आप अगर मेरे लिए और अपने Gyapan की एकेडमी के लिए कुछ करना चाहते हैं तो प्लीज़ सपोर्ट Gyapan Academy, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगला ज्योग्राफी का, कल आ रहा है ज्योग्राफी का महामैराथन। आज तक वैसा वीडियो आपने कभी नहीं देखा होगा, ठीक है, अपने पूरे यूट्यूब इतिहास में, वो भी चार घंटे में पूरा ज्योग्राफी खत्म है, ठीक है। और उसका तो ट्रिक ना, हर लाइन में ट्रिक है, और सिर्फ ट्रिक याद कर लीजिए पूरा वीडियो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, और मज़ेदार है। तो फिर मिलेंगे हम लोग कल वाले वीडियो में बहुत ही शानदार तरीका से। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।